Hello everyone, welcome to my new video. कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो आज का टॉपिक है पजल्स को कैसे solve करना है। मैं कोई क्लास नहीं लेने वाली हूँ, जस्ट आपको छोटी छोटी बातें बताऊंगी जो आपको ध्यान रखना है puzzle solve करते टाइम। ये वीडियो मैं एग्जाम से पहले भी डाल सकती थी, एक या दो दिन पहले, बट फिर कोई फ़ायदा नहीं होता क्योंकि एग्ज़ाम में बंदा वही करता है जो आज तक करता है। मीन्स आपने छः महीने की प्रैक्टिस की है, साल की प्रैक्टिस की है, उस साल में आपने जितना जो सीखा है आप एग्ज़ाम में वही इम्प्लीमेंट करोगे। दो दिन पहले, एक दिन पहले देखी गई वीडियो में बताए गए टिप्स जो भी हो वहाँ पे नहीं कर पाते हैं, because इतना प्रेशर होता है, बंदा वही करता है जो आज तक करता है। सो मैं अभी से आपको कुछ छोटी छोटी बातें बताऊंगी जो आपको puzzle solve करते टाइम ध्यान में रखनी है। अभी से प्रैक्टिस करोगे तभी आप एग्जाम में जाके कर पाओगे, अदरवाइज एग्जाम में वही करोगे जो आप आज तक करते आए हो। सो I hope कि मैं जो भी अब बातें बताने वाली हूँ वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। फर्स्ट पॉइंट है रीड। आपको कभी भी पजल्स को पूरा रीड नहीं करना है। कई बार ऐसा होता है कि हम सोचते हैं पहले पूरी puzzle को रीड कर लेते हैं, देन उसके बाद देखेंगे कि किस पॉइंट से puzzle को स्टार्ट करना है। ऐसी गलती कभी नहीं करनी है, इससे टाइम वेस्ट होता है। सेकेंड पॉइंट, एग्जैक्ट पॉइंट। आपको क्या है, puzzle को एग्जैक्ट पॉइंट से स्टार्ट करना है। जैसे अगर नीचे मैंने रफ पैटर्न दिया है, ठीक है, ये डेज बेस्ड puzzle का है। जैसे इसमें अगर बोला गया है पी गोज ऑन थर्सडे, तो आपको यहाँ पे एक्चुअली रियल चीज लिखी गई होगी ना एग्जैक्ट पॉइंट पे कि पी गोज ऑन थर्सडे, तो वही लिखना है। पॉसिबिलिटी से स्टार्टिंग कभी नहीं करनी है। थर्ड पॉइंट है पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी से स्टार्टिंग नहीं करनी क्योंकि अगर आप पॉसिबिलिटी से स्टार्ट करते हो ना तो आपकी पजल्स फिर पॉसिबिलिटी में बनती जाएंगी, बहुत लेंथी जाएगी, इससे वेस्ट होगा टाइम, और प्री में इतना टाइम नहीं होता है कि आप पॉसिबिलिटी में लेके पजल्स को solve करो। हाँ, दो पॉसिबिलिटी बन सकती है बट तीन तीन चार चार पॉसिबिलिटी लेकर नहीं चलना। फॉर एग्जाम्पल आपको बोला गया है R goes one of the days after Thursday, तो आर थर्सडे के बाद जा रहा है, ठीक है, तो वो फ्राइडे को भी जा सकता है, सैटरडे को भी, संडे को भी। अब मान लो कि आप इन तीनों पे लिख रहे हो इस तरीके से, जब आप puzzle solve करोगे इस तरीके से तो तीन पॉसिबिलिटीज बन जाएगी, ठीक है। तो ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको जो एग्जैक्ट पॉइंट दिए गए हैं वहीं से स्टार्ट करना है। एक और चीज, कभी भी ये नहीं सोचना है कि पजल्स को, जैसे puzzle में पहली लाइन जो लिखी गई है वहीं से स्टार्ट करना है। जरूरी नहीं है कि जो puzzle में पहली लाइन लिखी गई हो वहीं से puzzle स्टार्ट हो, मे बी वो पॉसिबिलिटी वाला केस बन जाए। फॉर एग्जाम्पल जो अभी मैंने आर वाली लाइन बोली, हो सकता है यही लाइन पहली लाइन लिखी गई हो, तो यहाँ से स्टार्टिंग नहीं करनी। इन चीजों को कैसे लिखना है, हमेशा जो भी पॉइंट्स होंगे आपको उनको साइड में लिख लेना है, जो पूरे तरीके से सही नहीं हो, मीन्स जो पॉसिबिलिटी में चल रहे हो ना उन्हें साइड में लिख लेना है। मान लो पहली लाइन थी R goes one of the days after Thursday, तो इस तरीके से लिख लेना है, आपको समझ आ जाएगा। मतलब अब आप अपने तरीके से देख लेना, मैं हमेशा एरो वगैरह लगा के यूज करती हूँ, नहीं तो आप साइड में लिख लेना इस तरीके से आर थर्सडे के बाद है। आपको इस तरीके से भी याद रहेगा। ऐसे पॉइंट्स लिखोगे तो आपका टाइम भी बचेगा और पॉसिबिलिटी के जो केस बनते हैं वो भी कम बनेंगे, ठीक है। अब आर नीचे को एरो लगा लिया, इन तीनों में से कोई एक डेज होगा, आपको ही पता लग गया। पी का ऑलरेडी क्लियर था, पी गोज ऑन थर्सडे। अब इसमें बोला गया है नेक्स्ट मान लो कोई लाइन है, आर का हो गया, नेक्स्ट तीसरी चौथी किसी भी लाइन में लिखा है S goes one of the days after P but not on Sunday. अब एस क्या है, पी के बाद जा रहा है बट संडे को नहीं आ रहा। अब यहाँ पे हो गया कम, पहले आपकी पॉसिबिलिटी ऐसे बन रही थी आर आर तीन जगह, अब कंफर्म है कि एस यहाँ नहीं है तो एस इन दोनों में से किसी एक जगह पे है। अब आपको लग रहा होगा कि ऐसे एक ही जगह पे इतना कुछ इकट्ठा हो जाएगा, मैं सिर्फ समझा रही हूँ इन चीजों को साइड में लिखना है इस तरीके से। पी के बाद एस जा रहा है बट एस संडे पे नहीं जा रहा है, जो नहीं होगा ना उसको सामने लिख लेना, आपको चीज क्लियर हो जाएगी। ऐसे ही सभी पजल्स को सोल्व करना है, आपको साइड में लिख लेना है, क्योंकि प्री में इतना टाइम नहीं होता है कि आप पॉसिबिलिटी बना के चलो तीन तीन चार चार दिन उसको बाद उसके बाद उसको कट करते रहो, तो इससे बहुत टाइम वेस्ट होगा। और आरआरबी में तो इतना टाइम बिल्कुल भी नहीं होता, जितना जल्दी हो सके आपको रीजनिंग खत्म करके क्वांट पे भी जाना होता है। इसके अलावा सर्कुलर और रेक्टेंगुलर पजल्स होती हैं, अगर आप कोई भी कैंडिडेट स्टूडेंट इस तरीके से सॉल्व करता है तो ऐसे नहीं करना है, वेस्टेज ऑफ टाइम है। और अगर रेक्टेंगुलर पजल को आप ऐसे सॉल्व करते हो तो उसे भी ऐसे सॉल्व नहीं करना है। सर्कुलर और रेक्टेंगुलर पजल को हमेशा इस तरीके से थ्रेड बेस्ड मेथड से सॉल्व करना है। कैसे करना है? थ्रेड बेस्ड मेथड से। मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि रीजनिंग किस तरीके से प्रिपेयर करनी है। ऊपर आई बटन में आपको वीडियो शो हो रही होगी, आप वहां से क्लिक करोगे तो आप पूरी वीडियो देख लेना कि रीजनिंग आपको कैसे प्रिपेयर करनी है। और मैंने वहां पे टीचर्स के नाम भी मेंशन किए हुए हैं। एक बार फिर से बता दूं कि अंकुश लांबा सर की वीडियोस देख लेना यूट्यूब पे, बैंकिंग क्रॉनिकल 2.0 करके सर का चैनल का नेम है। सर बहुत अच्छे से पजल सॉल्व करवाते हैं, एक ही वीडियो में चार से पांच पजल सॉल्व, सॉल्व करवा देते हैं, ठीक है। तो सर थ्रेड बेस्ड मेथड से करवाते हैं, जो मोस्ट ईजीएस्ट मेथड है, जिससे आपका टाइम भी बचेगा और पॉसिबिलिटी के केसेस भी कम बनते हैं। ये थी प्री के लिए। सेम एज इट यही बात मेंस के लिए अप्लाई होती है कि आपको प्री के लिए तो फिर भी छोटी पजल होती है, ठीक है, पांच छह लाइंस की होती है, बट मेंस में क्या है, पजल्स बहुत लेंथी होती है, आप याद ही नहीं रख पाओगे। अगर आपने आधी पजल पढ़ ली तो फिफ्थ सिक्स लाइन पे आके भूल जाओगे कि हमने फर्स्ट लाइन में क्या पढ़ा था। तो आपको क्या है, सभी बातें इस साइड से, इस तरीके से साइड में लिख लेना है। पजल्स बहुत लेंथी होती हैं, खुद ही नहीं पता लगता कि हमने कहाँ पढ़ा है, क्या छोड़ दिया है, क्या नहीं पढ़ा है। आपको पजल्स की हर एक लाइन ध्यान से पढ़नी है, कोई भी लाइन स्किप नहीं करनी है। कुछ सेकंड्स एक्स्ट्रा लग जाएंगे बट ऐसे भागदौड़ नहीं करनी कि आपकी पजल गलत हो जाए। दिमाग में इतना ज़्यादा प्रेशर होता है कि कई बार नोट लिखा होता है और हमें नोट दिखाई नहीं देता है, और उस एक नोट की वजह से पूरी की पूरी पजल गलत हो सकती है।
इसलिए आपको चाहे प्री हो मेंस हो, आपको पजल को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है और एक एक पॉइंट को नोट डाउन करना है। अब रही बात मेंस की, मेंस में भी पजल्स लेंथी होती हैं, आपको इस तरीके से लिख लेना है साइड में। कई बार ऐसा होता है मेंस की पजल में कोई एग्जैक्ट पॉइंट नहीं दिया होता कि कहाँ से स्टार्ट करना है, तो वहाँ कोई इशू नहीं है, वहाँ पे आपको पॉसिबिलिटी से ही स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप वहाँ पॉसिबिलिटी पहले पूरी पजल इस तरीके से साइड में लिख लोगे, फिर आप देखोगे कि कहाँ कम से कम पॉसिबिलिटी बन रही है, आप उस पॉइंट को लेके पजल स्टार्ट करोगे, ठीक है। या फिर किस से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें दी हुई हैं, फॉर एग्जाम्पल पी से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें दी हुई हैं, पी को एस के साथ कनेक्ट किया है, पी को आर के साथ कनेक्ट किया है, तो वहाँ से ही पजल स्टार्ट करनी है, ठीक है। आई होप कि आपको पजल्स को लेके जितने भी डाउट होंगे आपके वो सारे के सारे क्लियर हो गए होंगे। एक और फिर से बोल रही हूँ, स्पीड के पीछे नहीं भागना है। पजल्स बहुत ही आराम से सॉल्व हो जाती हैं, बस उन्हें सॉल्व करने का तरीका आना चाहिए। आपको साइड में लिखनी होगी हर एक चीज़, किसी भी चीज़ को डायरेक्ट इस तरीके से नहीं लिखना है जब तक आपको एग्जैक्ट पॉइंट नहीं मिलता है। वो अब आप पे डिपेंड है कि आप कैसे लिखते हो। पहले स्टार्टिंग में जब मैं बिगनर थी तब मैं ऐसे ही सॉल्व करती थी, उसके बाद मैं इस तरीके से सॉल्व करने लग पड़ी, क्योंकि जब प्रैक्टिस होने लगती है ना फिर आप अपने भी मेथड बना लेते हो कि हमें किस तरीके से और शॉर्ट, शॉर्टेस्ट वे लग रहा है, ठीक है, कि कैसे सॉल्व करनी है, किस चीज़ को कैसे लिखना है। वो तभी होगा जब आप डेली प्रैक्टिस करोगे पजल्स की। आई होप कि आपका हर एक डाउट क्लियर हो गया होगा और आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, आपकी काफ़ी हेल्प हुई होगी। बाकी जो भी टॉपिक्स होंगे इससे नेक्स्ट मैं क्वांट की वीडियो भी बना के दे दूंगी कि आपको क्वांट में किस तरीके से अपनी स्पीड इंक्रीज करनी है। So thank you so much for watching this video.